डार्लिंग, अगर मैं बिजली का खंबा होता तो क्या होता?
तो तो रोज कुत्ते तेरे ऊपर मूतते।
हैं?
हाँ।
डार्लिंग, आज मुझे तुमसे कुछ दिल की बात कहनी है।
हाँ बोलो।
I love I love I love. ले साले, पहले तू ही बोल ले, तू ही बोल ले पहले।
अबे तुझे पता है आज टीवी पे ना तीस इंची का सांप दिखाएँगे।
अब्बे यार, मैं तो देख ही नहीं पाऊँगा, क्योंकि मेरा तो टीवी ही चौबीस इंची का है।
क्यों? क्या?
हाँ,
यार एक बात बताओ, जब तुम्हें गर्मी लगती है तो तुम क्या करते हो?
तब मैं एसी के सामने बैठ जाता हूँ और क्या,
और जब ज़्यादा गर्मी लगती है तब क्या करते हो?
तब मैं एसी चालू कर लेता हूँ।
क्या?
हाँ
जानू, तुम मुझसे बहुत प्यार करते हो।
हाँ हाँ, बहुत ज़्यादा।
मैं मर जाऊँगी तो तुम रोगे?
अरे बहुत ज़्यादा।
तो रो के दिखाओ।
कमीनी, पहले तू मर के तो दिखा।
क्या?
हाँ
मैं तुम्हारे प्यार में लुट गई, बर्बाद हो गई, बदनाम हो गई।
हाँ कमीनी, मैं तो जैसे डॉक्टर, कलेक्टर या इंजीनियर बन गया ना, मैं भी तो कचौड़ियाँ बेचता हूँ, कचौड़ियाँ। अबे तुझे पता है आज बच्चों का रिजल्ट आने वाला था। शर्मा जी की लड़की निन्यानवे परसेंट नंबर लेकर आई है।
अरे एक परसेंट कहाँ गया?
वो हमारा लोंडा लेके आया है, नालायक कहीं का।
सुनो जी, मेरी सहेली को बच्चा होने वाला है। डॉक्टर ने कहा है माँ या बच्चे में से किसी एक को बचा सकते हैं, तो बताओ किसको बचाएँ?
बे तो माँ को बचाओ ना, मोबाइल रहेगा तो रिचार्ज होता ही रहेगा।
क्यों?
साली तो आधी घरवाली होवे।
सही सुना है जीजा जी, तो आज से तुम्हारी आधी प्रॉपर्टी हमारी, थारी आधी सैलरी हमारी, यहाँ तक कि थारा आधा खून थारी बीवी पिएगी और आधा खून मैं पीऊँगी।
हैं?
I am sorry, आपकी पत्नी बस दो तीन दिन की ही मेहमान है।
इसमें सॉरी की क्या बात है डॉक्टर साहब, ये दो तीन दिन भी काट ही लूँगा जैसे तैसे। अरे डार्लिंग, तुम इतनी अच्छी चटनी कैसे बना लेती हो?
बस चटनी बनाते समय आपके बारे में सोच लेती हूँ, कूटने में आसानी होती है।
क्या?
अजी सुनते हो, ऊपर से वो बैग उतार देना जरा, मेरे हाथ छोटे पड़ रहे हैं।
तो अपनी जुबान से ट्राई कर ले, बहुत लंबी है ना वो तो।
क्या? रुको तुम्हें तो मैं बताती हूँ।
आ, आ, सुनो जी, अब मैं नहीं बचूँगी, अब मैं मर जाऊँगी।
ऐसा मत बोलो, मैं भी मर जाऊंगा।
क्यों? मैं तो बीमार हूँ ना।
मैं इतनी खुशी बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा ना।
क्या?
हाँ।
सुनो जी, आजकल चोरियां बहुत होने लगी हैं। धोबी ने हमारे दो तौलिए चुरा लिए हैं।
कौन से तौलिए?
अरे वही जो हम शिमला के होटल से उठाकर लाए थे।
क्या?
हाँ। सुनो जी, डॉक्टर ने मुझे आराम करने के लिए स्विट्जरलैंड या अमेरिका जाने के लिए बोला है, तो हम कहाँ जाएंगे?
दूसरे डॉक्टर के पास।
क्या?
हाँ। एक सजी धजी महिला दांत के डॉक्टर के पास गई और बोली,
डॉक्टर साहब, एक दांत निकलवाना है, पर सिर्फ दस मिनट में। कोई एनेस्थीसिया, बेहोशी या दर्द की दवाई मत देना। थोड़ा बहुत दर्द होता है तो होने दो, पर जल्दी करो, मुझे एक किटी पार्टी में जाना है।
डॉक्टर, कमाल है, गजब की बहादुर महिला हैं आप। आइए यहाँ बेड पर लेट जाइए और बताइए कौन सा दांत निकलवाना है। महिला अपने पति से,
जाओ लेट जाओ और बता दो कौन सा दांत है।
हैं?
डॉक्टर, अब कैसी तबीयत है आपके वाइफ की?
हाँ डॉक्टर, अब तो ठीक है, और सुबह तो लड़ी भी थी।
जानू, अगर मैं मर गई ना तो तुम प्लीज दूसरी शादी कर लेना।
ओ my God darling, मरने के बाद भी तुम्हें मेरी इतनी फिक्र?
तो प्रॉमिस करो तुम दूसरी शादी कर लोगे।
ओके बाबा, वो भी सिर्फ तुम्हारे लिए।
तुम अपनी नई बीवी को इसी घर में रखोगे ना?
हाँ, मगर मैं तुम्हारा कमरा उसे बिल्कुल भी यूज़ नहीं करने दूंगा।
उसे अपनी कार चलाने दोगे?
नो नेवर, इस कार को तो मैं तुम्हारी यादगार बना के रखूंगा, उसे मैं कोई नई कार दिला दूंगा।
और मेरी ज्वेलरी?
वो भला मैं उसे कैसे दे सकता हूँ, उनसे तो तुम्हारी यादें जुड़ी होंगी ना। वह अपने लिए नई ज्वेलरी मांगेगी।
वह मेरी जीन्स तो जरूर पहनेगी।
अरे नहीं नहीं डार्लिंग, रितु का नंबर तो तीस है और तुम्हारा चौंतीस। हे भगवान, ये मेरे मुंह से क्या निकल गया।
रुको, तुम्हें तो मैं बताती हूँ।
ऑफिस से लौटने के समय पत्नी ने पति को मैसेज किया,
ऑफिस से लौटते समय सब्जी लेते आना, और हाँ, सविता ने तुम्हारे लिए हेलो कहा है।
कौन सविता?
कोई नहीं, मैंने केवल इसलिए मैसेज के अंत में एक नाम लिखा ताकि मैं श्योर हो सकूं कि तुमने मेरा मैसेज पूरा पढ़ा है।
लेकिन पति भी बहुत चालाक था। उसने मैसेज किया, लेकिन मैं तो सविता के साथ ही हूँ, तुम किस सविता के बारे में बात कर रही हो?
कहाँ हो तुम?
सब्जी बाजार के पास।
वहीं रुको, मैं अभी आती हूँ।
पत्नी भी दस मिनट में सब्जी बाजार पहुंच गई। उसने पति को मैसेज किया,
कहाँ हो तुम?
पति, मैं तो तब से ही ऑफिस में हूँ, अब तुम्हें जो सब्जी खरीदनी है खरीद लो।
तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.